One the Slate YouTube channel में आपका स्वागत है. अधिक अपडेट के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें. आज का क्विज विशय है. Weekly Current Affairs from 26th of January 2020 to 1st of February 2020. Question No. 1 हाल ही में पहियों वाली महिलाई कैब सेवा किस शहर में शुरू हुई? Option A. Bengaluru Option B. नई दिल्ली Option C. हैदरबाद Option D. जैपुर सही जवाब है. Option B. नई दिल्ली Woman with wheels Taxis सेवा सखा कैब्स की एक पहल है. यह टैक्सी सेवा नई दिल्ली के इंदरा गांधी अंतराश्ट्रिया हवाई अडे से शुरू की गई है. कैब विशेश रूप से महिला यात्रियों के लिए चलाई जाती है और महिला ड्राइवरों द्वारा संचालत की जाती है, जिन्हें आजाद फाउंडेशन नामक एक NGO से काम पर रखा जाता है. यह पहल महिला सुरक्षा और महिला सशक्ती करण के लिए शुरू हुई है. Q2. राश्ट्री यमत दाता दिवस का विशय क्या है जो 25 जन्वरी को मनाया जाता है? Option A. समावेशी और गुणात्मक भागिदारी. Option B. मतदाता होने का गर्व, मतदान करने के लिए तैयार. Option C. सुगम्या भारत. Option D. मजबूत लोकतंत्र के लिए चुनावी साक्षर्ता. सही जवाब है. Option D. मजबूत लोकतंत्र के लिए चुनावी साक्षर्ता. 10-way राश्ट्रिय मतदाता दिवस माइनस 2020 के लिए विशय मजबूत साक्षर्ता के लिए चुनावी साक्षर्ता है। यह विशय चुनावी प्रक्रिया में मतदाता शिक्षा और नागरिकों के विश्वास के नवी नीकरन पर ध्यान के इंद्रित करता है। 2011 से हर साल 25 जन्वरी को यह दिवस मनाया जाता है। राश्ट्रपती रामनाथ को विन्द 10-way राश्ट्रिय मतदाता दिवस समारों में मुख्य अतित्थी होंगे। जो की भारत के चुनावा योग द्वारा नई दिल्ली में मानेक्षो सेंटर में आयोजित किया जा रहा है। Q3. भारत का पहला एक चरा क्लिनिक किस राज्य में खोला जा रहा है। CPCB और भोपाल नगर निगम, BMC द्वारा सयुक्त रूप से स्थापित किया गया है। यह घरेलू और वानिज्जीक दोनों एकाईयों से कच्रे के प्रिथक करन, प्रसंसकरन और निप्टान में सक्षम होगा। Q4. भारत ने अशुगन जखौरा सडक को फोलेन राजमार्ग में अपक्रेड करने के लिए किस देश के साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये। Option A. श्रीलंका, Option B. बांगलादेश, Option C. भूटान, Option D. अफगानिस्तान, सही जवाब है। Option B. बांगलादेश, भारत और बांगलादेश ने अशुगंज नदी बंदरगाह और बांगलादेश में अखाडा भूमी बंदरगाह के बीच 50.58 किलोमेटर लॉंग सडक को फोलेन राजमार्ग में अपक्रेड करने के लिए एक समझोते पर हस्ताक्षर किये। यह सौधा बांगलादेश के सडक और राजमार्ग विभाग, RHD और एक भारती अकांपनी अफकन्स इंफ्रस्ट्रक्चर लिमिटेड के बीच हुआ। BSNL सही जवाब है Option A Reliance Jio Reliance Jio, My Jio एप पर UPI भुक्तान की सुविधा देने वाला पहला दूर संचार ऑपरेटर बन गया है Access के लिए Reliance Jio users को UPI transaction के लिए sign up प्रक्रिया पूरी करनी होगी और इसके बाद apps एक नई UPI ID बनाने की जरूरत होगी Question No.6 राश्ट्री या परेटन दिवस किस दिन मनाया जाता है? Option A 26 January Option B 24 January Option C 25 January Option D 22 January सही जवाब है Option C 25 January राश्ट्री या परेटन दिवस हर साल 25 January को अंतर राश्ट्री असमुदाय के भीतर प्रभाव, जागरूकता बढ़ाने और यह प्रदर्शित करने के लिए मनाया जाता है कि यह दुनिया भर में सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और आर्थिक मूल्यों को कैसे प्रभ भावित करता है, मुख्य तत्य, 27 सितंबर को विश्व परेटन दिवस मनाया जाता है और इस वर्ष का विशय परेटन और नौकरियां सभी के लिए बेहतर भविश्य था, W.E.F. की रिपोर्ट के नुसार, विश्व यात्रा और परेटन प्रतिस्परधात मक्ता सूचकानक में भारत का रैंक 34 वाँ है, Q7. किस देश ने 2020 के लिए G77 अध्यक्षपद सम्हाला है? Option A. भारत. Option B. गायाना. Option C. त्यूनीशिया. Option D. अफगानिस्तान. सही जवाब है. Option B. गायाना. दक्षिन अमेरिकी देश गायाना ने फिल इस तीन से वर्ष 2020 के लिए G77, G77 के समूह की अध्यक्षता की, जिसने 2019 के लिए समूह की अध्यक्षता की, G77 को 15 जून 1964 को जिनेवा में स्थापित किया गया, जो सबसा बड़ा अंतर सरकारी संगठन है सयुक्त राश्ट में विकास शील देश, इसका मुख्यालय न्यू यॉक, सयुक्त राज्या अमेरिका में है. Q8. किस स्थान पर सेवा जानवरों के लिए समर्पित भारत का पहला युद्धिस मारक स्थापित किया जाएगा? Option A. जम्मू. Option B. लखनव. Option C. पटना. Option D. मेरट. सही जवाब है. Option D. मेरट. उत्तर प्रदेश के मेरट शहर को कुत्तों, घोडों और खचरों सहित सेवा जानवरों के लिए भारत के पहले युद्ध समारक की मेजबानी मिलेगी. यह स्थान 2016 में कश्मीर में युद्ध और 2016 में कारगिल युद्ध के दौरान युद्ध में आतंकवाद रोधी अभियानों में सेना की मदद करने वाले जानवरों के योगदान और वीरता को समर्पित करेगा. Q9. 25 जन्वरी 2020 किस राज्य का 50 वा राजित्व दिवस है? Option A. उत्तराखंड. Option B. हिमाचल प्रदेश. Option C. तमिलनाडू. Option D. आंधरप्रदेश. सही जवाब है. Option B. हिमाचल प्रदेश. 18 दिसंबर 1970 को, हिमाचल प्रदेश अधिनियम को संसद और 25 जन्वरी 1971 को गठित नए राज्य द्वारा पारित किया गया था. यह अपने 50 वे राज्य दिवस को पूरे राज्य में धूमधाम और उत्साह के साथ मना रहा है. Question No.10. किस राज्य सरकार ने एगरी बिजनेस और ग्रामीन परिवर्तन परियोजना के लिए विश्व बैंक के साथ 210 मिलियन अम्रीकी डालर के रिंद समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं? Option A. असम. Option B. नई दिल्ली. Option C. मनिपुर. Option D. महराष्ट्र. सही जवाब है. Option D. महराष्ट्र. भारत सरकार. महराष्ट्र सरकार और विश्व बैंक ने आज महराष्ट्र क्रिशी विवसाय और ग्रामीन परिवर्तन परियोजना के लिए 210 मिलियन अम्रीकी डालर के रिंद समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं जो नोडल विभागों और संस्थानों की कमता का निर्मान करने में मदद करेगा. क्रिशी मूल्य श्रिंखलाओं में निजिक शेत्र के निवेश में व्रिधी. Question No. 11. भारत पर्व 2020 इंचिस किस शहर में मनाया गया है? Option A. पुणे. Option B. नई दिल्ली. Option C. मुंबई. Option D. कोची. सही जवाब है. Option B. नई दिल्ली. भारत पर्व 2020 इंचिस. नई दिल्ली के लाल किले में भारत की भावना का उत्सव मनाने का उत्सव शुरू हुआ है. इसका उदघाटन 26 जनवरी को धूमधाम से किया गया था और 31 जनवरी तक मनाया जाएगा. भारत पर्व का उद्देश्य लोगों को देश के विभिन परेटन स्थलों की यात्रा के लिए प्रोचसाहित करना और देखो अपना देश की भावना को प्रोचसाहित करना है. इस वर्ष का विशय एक भारत श्रेष्ठ भारत और महात्मा गान्धी के 150 वर्ष का जश्न है Q12. भारत की पहली सुपर फैब लेब का उद्घाटन किस राज्य में हुआ? Option A. Tamil Nadu. Option B. Telangana. Option C. आंधरप्रदेश. Option D. केरल. सही जवाब है. Option D. केरल. देश की पहली सुपर फैब लेब केरला स्टार्ट अप मिशन. K.S.U.M. के इंटीग्रेटेड स्टार्ट अप कॉम्पलेक्स केरला में लॉंच की गई थी. यह लेब मैसाच्यूसेट्स इंस्टिट्यूट अफ टेक्नोलजी. MIT के साथ मिलकर काम करेगी. Question No.13. किस राज्य सरकार ने शिव भजन योजना शुरू की? Option. आंधरप्रदेश. Option. B. तमिलनाडू. Option. C. महाराश्ट्र. Option. D. ओडिशा. सही जवाब है. Option. C. महाराश्ट्र. महाराश्ट्र की राज्य सरकार ने योजना शुरू की है भाई योजना जो विभिन स्थानों पर कम से कम 10 रुपे का भोजन प्रदान करती है. यह योजना 71 वे गनतंत्र दिवस के अवसर पर शुरू की गई थी. Question number 14. कौन सा देश अपने नागरेकों कोई पासपोर्ट सुविधा प्रदान करने वाला दक्षन एश्यक्षेत्र का पहला देश बन गया है? Option A. बांगलादेश. Option B. श्रीलंका. Option C. भारत. Option D. अफगानिस्तान. सही जवाब है. Option A. बांगलादेश. बांगलादेश की प्रदान मंत्री, शेक हसीना ने अपने नागरेकों के लिए एकी पासपोर्ट सुविधा शुरू की है. बांगलादेश E. पासपोर्ट सुविधा प्रदान करने वाला दक्षिन एशियक्शेत्र का पहला देश बन गया है. इस सुविधा के साथ बांगलादेश दुनिया का 1191 देश है. E-Passport एक Smart Passport या Digital Passport है जिसमें एक Electronic Chip होती है। Chip में Passport धारक का सारा Data आम तोर पर Passport के पेज पर छपी जानकारी होती है। Chip में Passport धारक का नाम, जीवनी संबंधी जानकारी, जनमतिती और सभी संबंधित जानकारी दर्ज होती है। Question No.15 RBI ने सरकार और Corporate Bond में FPI की अलपकालिक निवेश सीमा 20% से अंडर स्कोर तक बढ़ा दी है। Option A. 25% Option B. 30% Option C. 35% Option D. 40% सही जवाब है। Option B. 30% विदेशी पोर्ट अफोलियो निवेश को, FPI के लिए निवेश सीमा को केंदरो और राज सरकार की प्रतिभूतियों में 20% से 30% तक बढ़ा दिया गया है। जिसमें Treasury Bill और Corporate Bond शामिल है। इसका उद्देश बाजार में अधिक विदेशी फंड लाना है। Question No.16 सुभाष चंद्रबो सापा प्रभाधन पुरुसकार 2020 कि स्राज ने जीता है। Option A. उत्तराखंड Option B. उत्तरप्रदेश Option C. ओडिशा Option D. हिमाचल प्रदेश सही जवाब है। Option A. उत्तराखंड आपदा शमन और प्रबंधन केंदर DMMC उत्तराखंड संस्थान श्रेनी में और कुमार मुननन सिंग व्यक्तिगत श्रेनी ने सुभाष चंद्रबो सापा प्रभाधन पुरुसकार 2020 जीता है। किसी संस्था के मामले में विजेता को एक प्रमान पत्र और एक नकद मिलेगा। 51 लाख रुपय का पुरसकार व्यक्तिगत विजेता के मामले में उसे एक प्रमान पत्र और रुपय का नकद पुरसकार प्राप्त होगा। 5 लाख Question No.17 2018-19 में सबसे अधिक सबजी उतपादन में किस राजी ने शीष स्थान प्राप्त किया है। Option A. पश्चिम बंगाल Option B. उत्तर प्रदेश Option C. मध्य प्रदेश Option D. बिहार सही जवाब है। Option A. पश्चिम बंगाल केंड्र सरकार द्वारा जारी बागवानी उतपादन आंकणों के अनुसार भारत में 2018-19 में सबजी उतपादन में पश्चिम बंगाल शीर्ष पर है। Question No.18 तीसरा ग्लोबल पोटेटो कॉंक्लेव माइनस 20 किस शहर में आयोजित किया गया है। Option A. पुणे Option B. बेंगलुरू Option C. गांधी नगर Option D. लखनव सही जवाब है Option C. गांधी नगर ग्लोबल आलू कॉंक्लेव माइनस 2010 का तीसरा संसकरण गुजरात के गांधी नगर में शुरू हुआ। इसका उद्घाटन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने विडियो कॉंक्लेव का भागिदार देश है। Q. नमामी गंगे मिशन के तहत पाँच दिवसिय गंगा यात्रा किस राज में शुरू होती है? Option A. उत्तराखंड Option B. उत्तरप्रदेश Option C. बिहार Option D. पश्चिम बंगाल सही जवाब है Option B. उत्तरप्रदेश उत्तरप्रदेश के बिजन और बलिया से जैव विवधता को बढ़ावा देने के लिए नमामी गंगे मिशन के तहत पाँच दिवसिय गंगा यात्रा शुरू हुई उत्तरखंड के मुख्यमंतरी त्रिवेंद्र सिंग रावत और केंधरिय मंतरी सन्जीव बलियान के साथ ही उपी के मुख्यमंतरी योगी आदित्यनाथ ने बिजन और, जहां गंगा उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है, यात्रा को हरी जंडी दिखाई प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रेरित त्यात्रा का उद्देश्य जैव विवधता को बढ़ावा देना और पवित्र नदी के किनारे स्थित गान्वों को अधिक विक्सत और सम्रिद्ध बनाना है Q20. केरला मीडिया अकादमी द्वारा स्थापित राष्ट्रिय पुरुसकार में उतकृष्ट मीडिया व्यक्ती के रूप में किसे चुना गया है? Option A. रवीश कुमार. Option B. एनुराम. Option C. राजदीप सर्दसाई. Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option B. एनुराम. दहिंदू ग्रूप के अध्यक्षे एनुराम को केरला नेशनल मीडिया अवोर्ड के लिए चुना गया है. अकादमी की 40 वी वर्ष गांठ समारोह के तहत 1 लाख का नकत पुरस्कार, प्रशस्ती पत्र और मूर्तिकला देने की घोशना की गई. यह पुरस्कार मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन द्वारामाश में एक मीडिया सम्मेलन में प्रधान किया जाएगा. Question No.21. भारत का पहला Underwater Metro किस शहर में स्थापित किया जाएगा? Option A. Kolkata. Option B. Bengaluru. Option C. Patna. Option D. भुवनेश्वर. सही जवाब है. Option A. Kolkata. पहला Underwater Metro का निर्मान हुगली नदी, कोलकाता में किया जा रहा है. यहावडा और महाकरन स्टेशनों को जोड़ेगा. हुगली मेट्रो देश की सबसे पुरानी मेट्रो में से एक है. यह 1984 में शुरू हुआ था. यह नई पानी की सुरंग शहर की आबादी का 20% ले जाएगी और एक मिनिट से भी कम समय में नदी को पार कर जाएगी. वर्तमान में, नदी को पार करने के लिए घाट पर 20 मिनिट लगते हैं और हावडा पुल को पार करने में एक घंटा लगता है. Question No. 22. किसे हरित रत्न पुरस्कार 2019 से सम्मानत किया गया है? Option A. AR पाठक. Option B. N. कुमार. Option C. PV पटेल. Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option B. N. कुमार. अखिल भारती अकृषी चात्रसंग द्वारा एन कुमार को इठहरित रत्न पुरस्कार 2019 से सम्मानत किया गया है. एन कुमार तमिलनाडू कृषी विश्व विद्याले के कुलपती है. यह पुरस्कार इंदिरा गांधी कृषी विश्व विद्याले में फाइववे राश्ट्री अयुआ सम्मेलन के दौरान प्रस्तुत किया गया था, जिसे रायपुर, 36 गढ़ह में आयोजित किया गया Question No.23. किस राज्ज में, कैबिनेट ने विधान परिशत को खत्म करने का संकल्प अपनाया है? Option A. तमिलनाडू. Option B. पंजाब. Option C. आंधरप्रदेश. Option D. उत्तरप्रदेश. सही जवाब है. Option C. आंधरप्रदेश. आंधरप्रदेश विधान सभा ने विधान परिशत के उनमूलन के लिए मार्ग प्रशस्त करने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया, जो सरकार को लगता है कि महत्वपूर्ण बिलों को पारित करने के लिए एक बड़ी बाधा है. Question No.24. हाल ही में किस राजसरकार ने एक वर्चल पुलिस स्टेशन शुरू किया है? Option A. बिहार. Option B. राजस्थान. Option C. गोवा. Option D. ओडिशा. सही जवाब है. Option D. ओडिशा. ओडिशा की राजसरकार ने एक आभासी पुलिस स्टेशन शुरू किया है, जहां लोग पुलिस स्टेशन का दौरा किये बिना अपने वाहनों की चोरी के बारे में शिकायत दर्ज कर सकते हैं. E. पुलिस स्टेशन भुवनेश्वर में राज अपराध रेकॉर्ड ब्यूरो से कारे करेगा. मुख्यमंत्री नवीन पतनायक ने इसका उद्घाटन किया. पुलिस स्टेशनों का दौरा करने के लिए नागरेकों की आवश्यक्ता को प्रभावी धंग से कम करने के लिए यह पहल शुरू की गई है. Q25. तर्णजीत सिंग संधू को अंडर्सकोर के लिए भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है. Option A. रुस. Option B. अमेरीका. Option C. जर्मनी. Option D. मलेशिया. सही जवाब है. Option B. अमेरीका. तर्णजीत सिंग संधू सयुक्त राज्या अमेरीका के अगले भारतिया राजदूत होंगे. वह हर्शवर्धन श्रिंगला को सफल करेंगे, जो विदेश सचव के रूप में कारेभार संभालेंगे. वह वर्थमान में श्रिलंका में भारत के उच्चायुक्त के रूप में तैनात हैं. Question No. 26. भारतियन और सेना ने मेड़ा गासकर में आपदा राहत प्रदान करने के लिए उपरेशन अंडस्कोर शुरू किया है. Option A. निस्तर. Option B. वनीला. Option C. सुनन्या. Option D. मदद. सही जवाब है. Option B. वनीला. चक्रवात डायने के कारण हुई मेड़ा गासकर पोस्ट तबाही की प्रभावित आबादी को सहायता प्रदान करने के लिए उपरेशन वनीला शुरू किया गया है. मेड़ा गासकर के वर्तमान प्रदान मंतरी क्रिस्टियन नत से हैं. मेड़ा गासकर दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा द्वीप देश है. Question No. 27. निम्नलिखित में से किस शब्द को 2019 के ओक्सफ़र्ड हिंदी शब्द का नाम दिया गया है? Option A. नारी शक्ती. Option B. विशेला. Option C. सम्विधान. Option D. जलवायू आपातकाल. सही जवाब है. Option C. सम्विधान. Oxford University Press. O. U. P. का नाम सम्विधान. सम्विधान. 2019 का Oxford हिंदी शब्द है. उप के अनुसार. सम्विधान का अर्थ है मूलभूत सिधान्तों या स्थापित मिसालों का एक निकाय जिसके अनुसार एक राज्य है या अनिस अंगठन को शासत माना जाता है. वर्ष 2019 का Oxford वर्ड एक जलवायू आपातकाल है. Question No. 28. टेक महिंद्रा ने किस शहर में Google Cloud Center of Excellence की स्थापना की है? Option A. Bengaluru. Option B. Chain Nain. Option C. Nain Delhi. Option D. हैदरबाद. सही जवाब है. Option D. हैदरबाद. Digital परिवर्तन प्रदाता टेक महिंद्रा ने हैदरबाद में वैश्विक्स्तर पर उद्यमों के डिजिटल परिवर्तन को चलाने के लिए एक समर्पित Google Cloud Center of Excellence, COE की स्थापना की है. COE उद्यमों को Google Cloud में महित्वपून कारेभार को स्थाना अंतरित करने, उनके Artificial Intelligence, AI और Data Analytics समाधान विक्सित करने और कारेस्थल उत्पाद कता में सुधार करने में मदद करेगा. टेक महिंद्रा के वर्तमान CEO CP गुर्णानी है. Question No.29. पूर्वराश्रपती प्रनब मुखरजी ने एक पुस्तक रिलिंटलिस का विमोचन किया. यहाँ पुस्तक अंडस्कोर की आत्मकता है. Option A. प्रनब मुखरजी. Option B. यश्वन्त सिनहा. Option C. जानकी बलब पतनायक. Option D. इंदर कुमार गुजराल. सही जवाब है. Option B. यश्वन्त सिनहा. पूर्वराश्रपती प्रनब मुखरजी ने यश्वन्त सिनहा की आत्मकता लेस रिलेटिव जारी की. यश्वन्त सिनहा एक पूर्व भारतिय प्रशासक, राजनीतिग्य और पूर्वित मंत्री. 1990-1991 प्रधान मंत्री चंद्रशेखर के अधीन है. Question 30. भारतिय रेल्वे ने किस शहर में भारत का पहला सरकारी अप्षिष्ट से उजा सयंत्र चालू किया है? Option A. नई दिल्ली. Option B. भूवनेश्वर. Option C. गोरकपुर. Option D. कानपुर. सही जवाब है. Option B. भूवनेश्वर. भारतिय रेल्वे ने पूर्वी तट रेल्वे के भूवनेश्वर में मंग्शेश्वर कैरिच रिपेयर और वर्क्षोप में देश के पहले सरकारी अप्षिष्ट से उजा सयंत्र के लिए कमीशन किया है. इस वेस्ट टू एनजी प्लांट की क्षमता प्रति दिन 500 किलग्राम कच्रा है. यह अप्षिष्ट से उजा सयंत्र पॉली क्रैक नामा के एक पेटन तकनीक का उप्योग करता है, जो की कई फीडस टॉक्स को हाइडरो कार्बन तरह लींधन, गैस, काबन और पानी में बदलने के लिए दुनिया की पहली पेटेंटेड विशम उत्प्रेरक प्रक्रिया है प्लास्टिक और रीक्चरे सहित सभी प्रकार के कच्रे को लाइट डीजल तेल में परिवर्तित किया जा सकता है, जो की प्रकाश भट्टियों के लिए उप्योग किया जाता है Question No.31 Assam Rifles ने किस राज में युद्धिस मारक्त का निर्मान किया है? Option A, Nagaland Option B, Meghalay Option C, Arunachal Pradesh Option D, Manipur सही जवाब है Option A, Nagaland Assam Rifles ने Nagaland में एक सयुक्त युद्धिस मारक्त का निर्मान किया है यह युद्धिस मारक 357 कर्मियों के लिए बनाया गया है जिन्होंने पूर्वोत्तर राज में विद्रोह के खिलाप लडाई में अपने जीवन का बलिदान दिया था इसका निर्मान Nagaland के मोकोक्चुंड में किया गया है War Memorial में तीन भी सरन्पद हैं जो तीनों सेनाओं, Assam Rifles और वायू सेना को दर्शाता है Question No.32 किस देश ने सबसे अधिक उचाई वाले फैशन शो इवेंट के लिए गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाया? Option A. भूतान Option B. चीन Option C. नेपाल Option D. भारत सही जवाब है Option C. नेपाल नेपाल ने पृत्वी पर सबसे अधिक उचाई वाले फैशन शो के आयोजन के लिए एक नया गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाया है Everest Base Camp के पास काला पत्थर में 5,340 मीटर, 17,515 फीट की उचाई पर Mount Everest Fashion Runway का आयोजन किया गया था यह कारिक्रम नेपाल सरकार के नेपाल वर्ष 2020 पर जाए अभियान का हिस्सा था फैशन शो का मुख्य उद्देश जलवायू परिवर्तन के बारे में जागरूकता पैदा करना और दुनिया को एक संदेश देना था कि नेपाल सभी गतिविधियों के लिए गंतव्य है ऑप्शन डी जापान सही जवाब है ऑप्शन बी बांगलादेश भारत और बांगलादेश के बीच संप्रीती नामक एक सयुक्त सैन्य अभ्यास में घालाय के उम्रोई में आयोजित किया जाना है क्वेस्चन नंबर 34 34 वा सूर्ज कुंडंत राश्ट्री अशिल्प मेला 2020 किस शहर में आयोजित किया जाना है ऑप्शन A फरीदाबाद ऑप्शन B जैपुर ऑप्शन C अजमेर ऑप्शन D गुरुग्राम सही जवाब है ऑप्शन A फरीदाबाद राश्ट्रपती रामनाथ कोविंद 1 फरवरी 2020 को फरीदाबाद हरियाना में 34 वे सूर्ज कुंडंत राश्ट्री अशिल्प मेले का उधगाटन करेंगे सूर्ज कुंड शिल्प मेला पहली बार 1987 में आयोजित किया गया था तब से उत्सव को सूर्ज कुंड में हरियाना पर्यटन विभाग द्वारा प्रतिवर्श आयोजित किया जाता है यह मेला सूर्ज कुंड मेला प्राधिकरन द्वारा संयुक्त रूप से पर्यटन, कपड़ा, संस्कृती, विदेश, पर्यटन विभाग, हरियाना सरकार और हरियाना पर्यटन निगम की केंद्रिय मंत्रालियों के सहीयोग से आयोजित किया जाता है मेले का भागिदार देश उजबेकिस्तान है और हिमाचल प्रदेश राजी को थीम राजी चुना गया है विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र का उद्खाटन किस राजी में किया गया था? आप्शन आंधरप्रदेश आप्शन बी तेलंगाना आप्शन सी, तमिलनाडू आप्शन डी, ओडिशा सही जवाब है आप्शन बी, तेलंगाना 35, तेलंगाना के हैदराबाद में कानहा शान्ती वनम में दुनिया के सबसे बड़े ध्यान केंद्र का उद्खाटन किया गया यह केंद्र श्री राम चंद्र मिशन और हृदय संस्थान के गठन की 75 वी वर्ष गांट पर बनाया गया है ध्यान केंद्र में वन लाक लोगो को समायोजित करने के लिए केंद्री अहॉल और आठ परिधी अहॉल हैं और यह ध्यान प्रशिक्षन मुप्त प्रदान करेगा विडियो देखने के लिए धन्यवाद यदि आप इस क्विस का अभ्यास करना चाहते हैं तो अब नीचे दिये गए विवरण में लिंक पर रवन्ड स्लेट एप्लिकेशन डाउनलोड करें यदि आपके पास हमारे लिए कोई सुझाव है तो कॉमेंट करें अगर आपको विडियो पसंद आया है और इसे अधिक देखना चाहते हैं तो अंगूठे को हिट करें और भविश्य के विडियो के अधिक अपडेट प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें